हेलो फ्रेंड्स तो केसे हैं प्लोग मेरा नमे पर वेजर आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूटूब चनल टेखंट वाइटेपर फ्रेंड्स आज कम अपने वीडियो में यह बताने वाला हूं कि अगर आपके पास भी पोको के फोन्स या फिर रेडमी की डिवाइस ह आप सही से काम नहीं कर रहा है और आपका भी प्रोक्स्मिटी सेंसर प्रोलोम दे रहा है तो इस प्रोलोम को हम फिक्स करेंगे अपनी इस वीडियो में तो इस वीडियो में आपको सिफ दो ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपनी प्रोक्स्मिटी सेंसर को घर बेटे ठीक क को शुरू करते हैं तो सबसे पहले चलते हैं फोन की सेटिंग में उसके बाद यहां पर सर्च करना है प्रॉक्स्मेटी सेंसर उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर लिखा रहा है प्रोक्सिमेटी सेंसर अगर आपका गलती से कभी और यह प्रोक्सिमेटी सेंसर ओफ हो गया हो तो आप इसको अन कर लेना उसके बाद फिर करते हैं फिर आपको यहां पर स्लेच करना है पावर बटन n call तो फिरेंड सिंपली आपको पावर बडिन एंड कॉल इसको इनेबल कर देना है इससे क्या होगा कि कई बार एक सा कि हमारा प्रोक्सिमेटी से पॉली तरह से वाइट हो जाती है और वर्क नहीं करता है कभी यह होता है कि हमारे screen पूलतरह से ब्लेक हो जाती है और हमारे screen कभी कामी ने काई तो कोई button काम नहीं करता है इस problem को fix करने के लिए आपको ये करना पढ़ेगा अपने जो power button end call इसको enable कर देना है इससे क्या होगा कि अगर अपका प्रोस्मेटी से वर्क नहीं भी करता है तो अपने फोन को एंड कर सकती है अपने पावर बटन से तो अमीद करता फ्रेंड्स वीडियो आपको बहुत पसंद आए होगा